SECRETS OF GODS में मैं सिद्धार्थ ब्रह्मभट्ट आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। और इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि शनि अपने पिता सूर्य से शत्रुता क्यों रखते हैं। मैं आपको जो ये बता रहा हूँ वो skandpurana के आधार पर बता रहा हूँ। वैसे तो शनि के जन्म की एक और कथा भी है, लेकिन सबसे हमारा प्रमाणिक पुराण, जो सबसे बड़ा पुराण है अट्ठारह पुराणों में, स्कंद महापुराण, उसके काशी खंड के अनुसार shani ke pita सूर्यदेव और उनकी माता छाया थी, जिनको संवर्णा भी कहा जाता है। दक्ष प्रजापति की पुत्री जिनका नाम था संज्ञा, उनका विवाह सूर्यदेव से कराया गया था और उनसे तीन पुत्र का जन्म हुआ। पहले थे वैवस्वत मनु, दूसरे थे यमराज जी और तीसरी कन्या जिनका नाम था यमुना जी, जो यम, यमराज जी की बहन है। तो जब उनका विवाह हुआ तो संज्ञा सूर्यदेव के तेज से बहुत ही परेशान रहती थी, इसलिए उन्होंने ये निश्चय किया कि वो तपस्या करके सूर्यदेव के तेज को कम करेगी। इसलिए उन्होंने, यानी कि संज्ञा ने, जो दक्ष की पुत्री थी जिनका विवाह सूर्यदेव से हुआ था, उन्होंने अपने तपोबल से अपने शरीर की एक छाया उत्पन्न की, जिसको संवर्णा भी कहा जाता है, जो शनिदेव की माता है। छाया उनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो संज्ञा की छाया रूप थी, लेकिन उनका नाम हमारे शास्त्रों में संवर्णा मिलता है। तो तीनों पुत्रों की जिम्मेदारी संज्ञा ने संवर्णा यानी कि छाया को दे दी और ये इस बात का सूर्यदेव को पता नहीं चला कि उनके साथ जो रह रही है वो दक्ष की पुत्री संज्ञा नहीं बल्कि संवर्णा यानी कि छाया है। उन्होंने सभी पुत्रों की जिम्मेदारी भी छाया को सौंप दी। बाद में संज्ञा अपने पिता के घर पे जाती है, लेकिन पिता उनको शरण नहीं देते। वो ऐसा कहता है कि आप अपने पति के पास जाओ, इसलिए संज्ञा अपने पिता के घर पर ना जाकर वन में तपस्या करती है। पुराणों में वर्णन है कि वो एक घोड़ी का रूप धारण करती है और भगवान शिव की तपस्या में वो लीन हो जाती है। इस तरफ सूर्यदेव को इस बात का आभास नहीं होता कि उनके साथ जो ले रही है वो संज्ञा नहीं बल्कि संवर्णा यानी कि उनकी छाया है। बाद में सूर्यदेव और छाया से यानी कि संवर्णा से और तीन पुत्र का जन्म होता है। पहले होते हैं मनु, दूसरे शनिदेव और तीसरी भद्रा, जिनको तप्ती भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से तीन पुत्र का जन्म सूर्यदेव और छाया यानी कि संवर्णा से होता है।
अभी पुराण ये कहते हैं कि जब शनिदेव छाया के गर्भ में थे, तब उनकी माता छाया यानी कि संवर्णा ने भगवान शिव की घोर कठोर तपस्या की थी। उन्होंने भूख, प्यास और गर्मी सहन की थी, जिसके कारण उनके गर्भ में पल रहे शनिदेव काले पड़ गए थे। जब शनि का जन्म हुआ तब सूर्यदेव ने देखा कि उनका पुत्र काला है, इसलिए उन्होंने उसका तिरस्कार कर दिया और छाया का अपमान किया। संवर्णा का उन्होंने बहुत ही घोर अपमान करके उन पर संदेह भी किया। तो इस प्रकार से ये बात शनि को जब पता चली कि उनकी माता का अपमान उनके पिता सूर्यदेव द्वारा हो रहा है, तो शनि जी अत्यंत क्रोधित हो गए थे। वैसे तो अपनी माता की तपस्या का बल शनि जी को गर्भ में ही प्राप्त हो गया था, इसलिए तब से ही शनिदेव और सूर्य की शत्रुता हो गई थी। बाद में शनि जी ने सूर्यदेव से कई बार ये अनुरोध किया कि वो उनके ही पुत्र है, भले ही छाया के पुत्र है लेकिन उनके ही पुत्र है, इसलिए वो उनका स्वीकार करे। लेकिन सूर्यदेव ने कभी भी उनको अपने पुत्र के रूप में नहीं माना और उनका काला वर्ण देखकर उनका अपमान कर दिया। बाद में इस प्रकार से शनि और इनके पिता सूर्य का संबंध हमेशा के लिए खराब हो गया। बाद में शनिदेव ने भी इसकी तपस्या, भगवान शिव की तपस्या बहुत सालों तक की थी और सूर्यदेव के ऊपर शनि जी ने बाद में एक दृष्टि डाली, जिसको हम शनि की क्रूर दृष्टि या कुदृष्टि कहते हैं। शनि की कुदृष्टि के कारण और अपनी माता के तपोबल के कारण सूर्यदेव को कुष्ठ रोग हो गया और वो निस्तेज हो गए, वो काले पड़ गए। इसलिए सूर्य जी भगवान शिव की शरण में गए। शिव जी ने उनको समझाया कि उनका, उनकी जो गलती है वो क्या है, उनको ये गलती नहीं करनी चाहिए, भले ही उनके साथ छाया रह रही है लेकिन वो संज्ञा का ही एक रूप है। भगवान शिव की मदद से सूर्यदेव को अपना तेज वापस मिला, उनका कुष्ठ रोग दूर हो गया। बाद में शनि जी ने भी भगवान शिव की कठोर तपस्या की। कहते हैं कि शनि जी ने इतनी कठोर तपस्या की कि भगवान शंकर उनके सामने बहुत ही जल्दी प्रसन्न होकर उनके सामने प्रत्यक्ष हो गए थे। शनि जी ने वरदान में ये मांगा कि जितना कद सूर्य का है उससे कई ज़्यादा अधिक महत्व मुझे मिले, इसलिए भगवान शंकर ने उनको नौ ग्रहों में सबसे महत्वपूर्ण स्थान दे दिया। भगवान शिव ने कहा कि सूर्य भले ही जगत पालक है, लेकिन फिर भी सभी मनुष्य तो सामान्य मनुष्य तो का सभी देवता, ब्रह्मा, विष्णु, गंधर्व, असुर सभी तुमसे भयभीत रहेंगे। आज से मैं आपको दंडाधिकारी बनाता हूँ। तो इस प्रकार से भगवान शिव के वरदान से शनि का महत्व सूर्य से ज़्यादा बढ़ गया और आज भी शनि की पूजा सबसे ज़्यादा होती है। जितनी पूजा सूर्य की होती है उतनी पूजा शनि की होती है।
तो इस प्रकार से शिव के वरदान के कारण शनि का यह महत्वपूर्ण एक स्थान है जो उनको दंडाधिकारी कहते हैं। आज भी हर एक मनुष्य की कुंडली में शनि का स्थान सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान कुंडली में शनि का होता है। यह भगवान शिव के वरदान के कारण है। तो धन्यवाद, आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट्स।